अलो स्टुडेंट लेट सी दिस कुश्चन विच अब दी फॉलइंग फंक्शनल ग्रोप इस नौट प्रेजंट इन गिवन कंपाउंड थीक है तो बेसिकली हमें बताना है कि इन चारों उप्षिंस में से कौन सा फंक्शनल ग्रोप प्रेजंट नहीं है इस कंपाउंड में तो इसको समझने से पहले हम समझते है कि what is functional ग्रोप ठीक है तो अधि हम बात करें functional ग्रोप की तो functional ग्रोप बेसिकली defined as an atom या फिर group of atom group of atom that basically determines that effectively that effectively determines that effectively determines the chemical properties of an organic compound ठीक है तो basically हम बोल सकते हैं कि जो functional groups होते हैं basically यह decide करते हैं या फिर यह controls करते हैं कि how a molecule will function तो यदि हम बात करें यहाँ पर तो basically क्या determine करते हैं कि chemical properties that means कि how will a molecule react यदि हम बात करें तो for example यदि किसी भी compound के अंदर same functional group present है तो उनकी जो chemical reactivity होगी वो भी क्या होगी same ठीक है तो और यदि different functional groups है तो उनकी जो chemical reactivity होगी वो भी क्या होगी different for example हमारे पास यहाँ पर एक RCH2OH अब यदि हम यहाँ पर देखें तो इसके अलावा suppose करो हमारे पास एक हमारे पास है compound में ketone अब यदि हम यहाँ पर देखें तो एक के पास है alcohol और एक के पास है ketone तो इन दोनों compound की जो chemical reactivity होगी वो भी क्या होगी different that means कि they have different chemical properties ठीक है that means कि यहाँ पर यह होता है simple सा मतलब functional groups का अब यहाँ पर देखें तो हमारे पास यहाँ पर यह वाला compound है क्योंकि basically जो र, O, R जो compound होते हैं यहाँ पर हमारे पास functional group है ether ठीक है और यहाँ पर यह वाला function group है यह हमारे पास ketone का यहाँ जनरल structure देखें तो होता है हमारे पास RC11OR ठीक है अब यह R और R यहाँ पर यह ज सकते हैं अब यहाँ पर देखें तो यह वाला जो structure होता है LD यहाँ पर यह वाला जो है यह हमारे पास कैसा है यह वाला भी हमारे पास है कैसा ketone ठीक है अब यहाँ यहाँ पर देखें तो यह वाला कैसा है हमारे पास यह वाला है हमारे पास alcohol ठीक है that means कि यहाँ पर इन चार thank you